अपनी मुमी रजनी की बात सुनकर शिल्पा बड़बड़ा रही थी, वो कह रही थी कि आप लड़के वालों को आज आने से मुना नहीं कर सकती थी क्या, अभी तक लड़के वालों ने लड़के की फोटो भी नहीं बेजी और लड़की देखने चले आ रहे हैं, ये भी कोई अब देखो, मेरी न तो आइब्रो बनी है, न बालों के कटिंग से ही हो रही है, कम से कम इसके लिए तो पालर जाना ही पड़ेगा, रजनी शिल्पा से बोली, तु जल्दी से पालर हो करा, मैं इतने में घर को ठीक करती हूँ, इतना आच्छा रिष्टा है, हाथ से जाने अबी तो नहीं दे सकते न, तेरी मोसी बहुत तारिफ कर रही थी लड़के की, शिल्पा ने फिर साइकल उठाई और पालर के लिए निकल पड़ी, वहाँ पर उसने आइब्रो, कटिंग और लाइट मेकप कराया, और जल्दी से पालर से बाहर निकली, पर ये क्या, जब प जमक रही थी, पर एक गंटे के अंदर मोसम बिलकुल बदल गया था, मुस्तलादर बारिश की वज़े से सडके थोड़ी देर में ही तालाब बन गई थी, वो पालर में रुख भी नहीं सकती थी, क्योकि घर भी जल्दी पहुँचना था, वो सडक पर बचती बचाते साइक पेदल लेकर पेदल चलने लगी, तब ये गाड़ी आई और गंदे पानी को तेजी से चीरते हुए आगे बढ़ने लगी, जिससे गंदे पानी की छीटे उस पर भी पढ़ गई थी, उसके सारे कपड़े और मेकप खरब हो गया था, वो गुसे से बिलबला उठी और जोड से बोली, देखकर नहीं चला सकते क्या? पता नहीं, गाड़ी में बेटकर अपने को क्या समचते हैं? जरासी भी तमिज नहीं है? ऐसा सुनकर ड्रैवर ने पिछे मुड़ कर देखा और फिर गाड़ी को तेजी से बगा ले गया, अब शीलपा भुनभुन आती हुई, गर पहुची, तो उसकी मम्मी ने उसे दूसरे गेट से अंदर करा, क्योंकि लड़के वाले पहुच चुके थे, उसकी मम्मी ने उससे बताया कि लड़का पिली तमीज पहने हुए बेठा है, उसे ठीक से देख ले ना? वो जल्दी से अपना हुल्या ठीक करके लड़के वाल अवाज में उनका उत्तर देने लगी, जो उन्हें सुनय नहीं पड़ रहा था, थोड़ी देर बाद लड़के वालों की तरफ से कोई बोला, अरे उतनी जोर से बोलो ना? जितनी जोर से गाड़ी वाले को डाट रही थी, जिसने तुम्हारे कपडे और शायद मेकप नहीं पाई, तो लड़के वालों ने उन्हें पूरी बात बताई, जिसे सुन कर वो मा भी मागने लगे, लड़के की मम्मी बोली, अरे आपको सोरी बोलने की कोई जरूरत नहीं है, गल्ती तो हमारी थी, दरसल हमें भी यहाँ पहुंचने के जल्दी थी, तो गाड़ी पा पाईश ने सारा काम बिगार दिया, ना बारिश होती, ना पानी परता, ना उसे किसी को डाटना परता, अब डाटने का खामियाजा, देव जिसे समार्ट लड़के को खो कर उठाना ही पड़ेगा, पर जैसे ही उसके कानों में लड़के की मा की ये शब्द पड़े, कि हमे देव के लिए शिल्पा पसंद है, उसका दिल तेजी से दड़कने लगा, बड़ी मुश्किल से उसने दिल पर काबू पाया, सब एक दूसरे को बदाई दे रहे थे, शिल्पा की नजरे देव से मिली, तो देव ने कानों पर हाथ रखकर उससे इशारों इशारों में माफ बन गया था, दोस्तों इस वीडियो को लेकर आपकी क्या राय है, लिचे कमेंट करके जरूर बताएगा, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो, तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेर करिएगा ज्यादा ज्यादा लोगों तग, और ऐसी और पी इंस्पिरिशन